केंद्र सरकार में प्रसारण मंत्री जयश्री मुखर्जी जी और आज का ये महत्वपूर्ण कार्यक्रम में आए हुए सभी महानुभाव मित्रों, मैं सचमुच में बहुत प्रसन्न हूँ। कारण क्या है, मुझे आकाशवाणी ने इस व्याख्यान का दायित्व तो मुझे दिया है और कहा है आकाशवाणी के द्वारा सभी देशवासियों तक ये संदेश पहुंचेगा। ऐसी महान व्यक्ति डॉक्टर बाबू राजेंद्र प्रसाद जी, जो हमारे प्रथम राष्ट्रपति के रूप में बढ़िया काम किया, उन्होंने भारतीय परंपरा, भारतीय मर्यादा, भारतीय संस्कृति, उसको ध्यान में रखकर अपने गरिमा में उन्होंने देश का भला करने के लिए पूरा प्रयास किया है। स्वाधीन भारत के प्रथम राष्ट्रपति के पुण्य स्मृति में आकाशवाणी द्वारा आयोजित इस व्याख्यान के माध्यम से भारत का रूपांतरण के विषय में पर सुधी श्रोताओं के साथ अपने विचार साझा करने पर मुझे हर्ष हो रहा है। जब मैं आया तो उन्होंने बिना सूचना जनगणमन शुरू हो गया, मगर साथ ही साथ जब वो आकाशवाणी का स्वर आया तो समझ में आया वंदे मातरम होने वाले हैं। ऐसा को जो उसका जो म्यूज़िक है उसे पूरा देशवासी परिचित है। एक sort of you get some sort of what you say little emotional touch that has been the tradition of the All India Radio. Doctor Rajendra Prasad ji आजीवन स्वर्णिम स्वतंत्र भारत का ये पूरा जीवन समर्पित किया है। एक छात्र कार्यकर्ता से लेकर स्वाधीन भारत के राष्ट्रपति होने का यात्रा, उनका उनके अदम्य क्षमता, देश और समाज के प्रति उनके संकल्प और प्रतिबद्धता की महान गाथा है। यह भारतीय राजनीति में निहित लोकतांत्रिक मूल्यों को भी दर्शाती है, जहां एक छात्र कार्यकर्ता अपने दृढ़ संकल्प और सेवा तत्परता के कारण से स्वाधीन भारत का प्रथम राष्ट्रपति बन सका।
भारत पिछले सत्तर सालों में बदल गया है और हर क्षण रूपांतरित हो रहा है। राजवर्धन जी बता रहे, बहुत ट्रांसपेरेंसी आया, ट्रांसपेरेंसी आया, ट्रांसफॉर्मेशन आया और साथ ही साथ नया इन्फॉर्मेशन भी आ रहे। वो इन्फॉर्मेशन का कंफर्मेशन भी आजकल जो ये रूपांतरित हुए इस देश में जल्द से जल्द लोगों को उपलब्ध हो रहा है। श्रोताओं, केवल तुलनात्मक आंकड़ों से ही नहीं, इस रूपांतरण की तस्वीर साफ नहीं हो सकेगा। समाज में रूपांतरण संख्यात्मक ही नहीं, गुणात्मक भी होता है और उसे पहचानना आवश्यक है। मैं उन्नीस सौ बावन से भवन में पहली लोकसभा के निर्वाचन के बाद नवनिर्वाचित सांसदों की पहली बार संबोधित करते हुए Rajendra Prasad जी का भाषण हमें याद करना है। उन्होंने उस समय देश की खाद्यान्न समस्या पर गहरी चिंता व्यक्त की थी। उस समय भारत की सकल राष्ट्रीय आय सिर्फ तीन लाख करोड़ रुपए थी और देश महंगा का खाद्यान्न आयात कर रहा था। उस स्थिति से आज हम कृषि खाद्यान्न में स्वावलंबी बने हैं। हरित क्रांति के सफलता के बाद श्वेत क्रांति के माध्यम से आज पूर-, भारत पूरा विश्व में दूध का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। नीली क्रांति से मत्स्य पालन को बढ़ावा दिया जा रहा है। दलहन और तिलहन में आत्मनिर्भरता की ओर भी देश अग्रसर है। खाद्यान्न की उत्पादकता से आज हम फूड प्रोसेसिंग क्षेत्र को विकसित कर रहे हैं। आज हमारे देश की सकल राष्ट्रीय आय एक सौ बीस लाख करोड़ तक पहुंच गई है। यही रूपांतरण। और साथ ही साथ प्रारंभ के पंचवर्षीय योजना में औद्योगिकरण तथा सरकारी उपक्रमों की स्थापित करने पर जोर दिया गया, गया है। वो स्वाभाविकता, उस समय प्राइवेट कैपिटल इन्वेस्टमेंट देश में उतना नहीं था, इसलिए केंद्र सरकार ने उस समय नेहरू जी सब पटेल सब लोगों ने मिलकर तय किया देश में विभिन्न क्षेत्रों में और मुख्य रूप में कुछ पिछड़ा इलाकों में कुछ इंडस्ट्रीज़ का स्थापना करके उस प्रा-, उन प्रांतों का उत्थान और साथ ही साथ देश में औद्योगिकरण का कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने पूरा जोर दिया है। पहले देश की अर्थव्यवस्था अंतर्मुखी थी तथा विश्व बाजार से कटी हुई थी। औद्योगिक स्वावलंबन प्राप्त करने के उद्देश्य से इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पर बल दिया गया। आज मेक इन India के तहत हम विदेशी निर्माताओं को देश में उद्योग लगाने के लिए आमंत्रित कर रहा है और विदेश पूंजी को देश के त्वरित विकास के लिए इस्तेमाल कर रहा है। कुछ इलाके में हम लोग शत प्रतिशत फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को भी स्वागत कर रहे हैं। हमने कई क्षेत्रों में एफ डी आई की सीमा सौ परसेंट तक बढ़ा दिया है।
आज भारत विश्व अर्थव्यवस्था में अहम भूमिका निभा रहा है। हमारे पास यूएस 370 बिलियन से डॉलर्स 370 बिलियन से अधिक विदेश मुद्रा कोष है। भारत की अर्थव्यवस्था आज विश्व अर्थव्यवस्था का पावर इंजन के रूप में जानी जाती है। ये हम सबके लिए बहुत गर्व की बात है। 1991 में उन्नीस सौ इक्यानवे में देश के अर्थनीति में उदारीकरण के उदारीकरण के पश्चात हमने अपनी अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था से जोड़ने का काम किया है। यह हमारे लिए एक बड़ी चुनौती थी। हम आज डब्ल्यूटीओ में बराबर हिस्सेदार है। अपने हितों की, देश के हितों को संरक्षण के लिए हम डब्ल्यूटीओ वार्ताओं में बराबर आवाज़ उठाते हैं। हम विकसित देशों की से उनकी अर्थव्यवस्था को हमारा देश के लिए खोलना का आग्रह करते हैं। हम अपने परंपरागत ज्ञान, शिल्प और कारीगर को बौद्धिक संपदा के रूप में प्रयोग कर रही है, जिससे परंपरागत समूहों और समाज को इस संपदा का लाभ मिल सके। इसी प्रकार एनवायरनमेंट, पर्यावरण, क्लाइमेट चेंज की जैसी अंतर्राष्ट्रीय समझौतों पर भी हम अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए रिन्यूएबल एनर्जी का विस्तार कर रहा है। परिणाम स्वरूप आज भारत का नेतृत्व में इंटरनेशनल सोलार अलायंस बना और उसका मुख्यालय भारत में स्थापित किया गया है। अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में हमारी सफलता ये और हमारा देश निर्माताओं का गौरवान्वित करती है। आज हम न केवल अपने बल्कि विकसित देशों के उपग्रह भी प्रक्षेपित कर रहा है। एक ही उड़ान में सर्वाधिक 104 उपग्रह प्रक्षेपण का रिकॉर्ड इसरो की प्रशंसनीय उपलब्धि है। वैज्ञानिक क्षेत्र में हम कितना आगे बढ़ा है, इसका एक उदाहरण है। विश्व शांति के संस्कार हमें पीढ़ियों से प्राप्त हुई है। हर पीढ़ी ने इस धरोहर का संरक्षण किया है। संकीर्ण धार्मिक राजनीतिक विश्व में भारत का संदेश निरंतर देता रहे है। शांति, सद्भावना और विश्व को एक परिवार मानना हमारे सनातन संस्कृति का मूल स्तंभ रहा है। शांतिपूर्ण सहअस्तित्व के मूलभूत सिद्धांतों का पालन करते हुए हमने सदैव ही यूनाइटेड नेशंस का शांति प्रयास में हमारा योगदान दिया है। हमारे लिए यह गर्व का विषय है कि इकहत्तर में यूनाइटेड नेशंस का शांति मिशन में लगभग 50 मिशनों में भारत की भागीदारी रही है। कम ही श्रोताओं को ज्ञात होगा कि भारत पहला देश था जिसने यूनाइटेड नेशंस का शांति दस्ते वुमन रेजिमेंट में महिलाओं का दस्ता भेजा था। उसके बाद अनेक देशों ने हमारा अनुसरण किया है। हमारा मूल सिद्धांत, हमारा संस्कृति हम सब लोगों को भी मालूम है, हम वसुधैव कुटुंबम, वसुधैव कुटुंबम, सर्वे जना सुखिनो भवन्तु, सब लोग मिलकर, हम सब लोग मिलकर आगे बढ़ना चाहिए। ये हमारा परंपरा है, ये हमारा संस्कृति है। आदिकाल से, पुराण काल से जो पूर्वजों ने जिया और दिया, विरासत में हमको मिला, उसी को हम लोग आगे बढ़ा रहे। भारत का इतिहास में बहुत देशों ने भारत के ऊपर आक्रमण करने के लिए प्रयास किया, मगर पूरा इतिहास में देखें तो कभी भी भारत किसी के ऊपर हमला किया नहीं। ये हमारा प्रत्येकता है। कारण क्या है, हम जैसा हमने मैंने कहा, सर्वे जना सुखिनो भवन्तु, सर्व प्राणी सुख, सुख, सुख होना चाहिए। ये हमारा विश्वास है, ये हमारा परंपरा है, ये हमारा संस्कृति है। मित्रों, ये इस संदर्भ में हाल की एक महत्वपूर्ण घटना का जिक्र करना चाहूँगा। हमारा देश के प्रतिनिधि न्यायाधीश श्री Dalveer Bhandari जी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में पुनर्निर्वाचित हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की ये सेवेंटी फर्स्ट ईयर के इतिहास में पहली बार ब्रिटेन का कोई प्रतिनिधि नहीं है। भारत का इस उपलब्धि को विश्व राजनीति में बदलते समीकरणों के रूप में देखा जा रहा है, जिसमें भारत एक जिम्मेदारी और आर्थिक एवं सामरिक रूप से शक्तिशाली राष्ट्र का तौर पर उदय हो रहा है। India is emerging as one of the powerful countries. ये रूपांतरण का इससे बड़ा उदाहरण क्या होगा कि भारत के औपनिवेशिक शासक आज भारत से मैत्री को महत्व दे रहा है। राजेंद्र बाबू तथा उनके पीढ़ी के राजनेताओं ने उपनिवेशवाद के विरुद्ध जिस यज्ञ का प्रारंभ किया था वह सफल हो रहा है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत आज बड़ी आर्थिक शक्ति के तौर पर उभर रहा है। इसके आर्थिक महाशक्ति बनने से दक्षिण एशियाई देशों के बीच भारत की स्थिति बड़े भाई जैसी होगा और इसलिए यह दक्षिण एशियाई देशों के खासकर अफगानिस्तान को पुनर्निर्माण में भारत बांग्लादेश के बीच पानी का बंटवारा को लेकर उत्पन्न समस्याओं का निराकरण तथा भारत नेपाल के बीच आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देकर दक्षिण भारत एशिया देशों के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। कुछ वर्षों से हमने पिछले अनुभवों के आधार पर उदाकरणी उदारीकरण को तेज और उत्तरदायी बनाने के लिए वैधानिक कदम उठाए हैं। पुराने कानूनों को निरस्त कर नया कानूनों और नीतियों को लाया जा रहा है। नया नीतियों की कारगर समीक्षा की जा रहा है।
डेमोक्रेटिक गवर्नेंस को गुड गवर्नेंस बनाने के दिशा में कारगर कदम उठाया है। केवल विकास नहीं, सुशासन भी हमारा प्राथमिकता है। मित्रों, स्वराज्य का लाभ और आनंद सभी भारतीयों को प्राप्त हो, इसी महत्वाकांक्षा से स्वराज्य को सुदृढ़ करने के अनेक प्रयास हम कर रहे हैं। स्वराज्य को स्वराज्य के रूप में बदलना ये भारतीय लोगों का आकांक्षा है। हम उसी दिशा में, उसी दिशा में आगे बढ़ रहे। प्रिय देशवासियों, भारत के बदलाव की इस प्रक्रिया में पिछले लगभग तीन दशकों में सूचना प्रौद्योगिक भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण रही है। सूचना प्रौद्योगिक की इस क्रांति को प्रयोग केंद्र विभिन्न राज्य सरकारों के द्वारा बड़े पैमाने पर जनमानस के सामान्य जीवन को सुविधाजनक सरल बनाने के लिए किया जा रहा है। सरकारों द्वारा नागरिकों को प्रदान की जा रही विभिन्न सेवाओं को निरंतर ई गवर्नेंस के दायरे में ले जा रहा है। ई गवर्नेंस प्रदान करना की केंद्र व राज्य सरकारों की मुहिम नागरिकों को सुशासन प्रदान करने में सहायक सिद्धि होगी, ऐसी मेरा पूरा आशा है। इन प्रयासों में केंद्र सरकार की डिजिटल India योजना उल्लेखनीय है। मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में भारत एक पूर्णतः डिजिटल समाज और राष्ट्र के रूप में विश्व पटल पर उभरेगा। अपने इस प्रयासों में हम अपनी ग्रामीण क्षेत्रों की ओर विशेष ध्यान देना होगी, क्योंकि हमारा जनसंख्या का एक बहुत बड़ा हिस्सा गांव में रहते हैं। इसलिए डिजिटल India के हमारा सपनों की तभी साकार की जा सकता है जब हमने अपना गांवों का अपने डिजिटल मानचित्र पर जल्द से जल्द ले आए। महात्मा जी ने भी कहा, आज़ादी के बाद उन्होंने कहा, गांव के ओर चलो, बैक टू विलेजेस। इससे हमको समझ में आते हैं कितना महत्व महात्मा गांधी जी ने ग्राम विकास के लिए दिया है। और उन्होंने ये भी कहा है, ग्राम राज्य के बिना राम राज्य अधूरा है, ऐसा कहा उन्होंने। इतना महत्व पावरफुल स्टेटमेंट गांधी जी ने दिया है। मित्रों, ये डिजिटल लेने देने को बढ़ाव देने, भारतीय प्रतिभा को विश्व के समक्ष प्रतिस्पर्धा बनाने के लिए शत प्रतिशत साक्षरता का लक्ष्य प्राप्त करना होगा। आज़ादी के बाद लंबे समय तक हमने अंग्रेजों से प्राप्त अवसरशाही तथा उसी प्रणाली को बनाए रखा। बदलती जरूरतों के साथ ज़्यादा पिताशाही रेड टेप को काटना आवश्यकता है। गुड गवर्नेंस को सक्षमता, पारदर्शिता, कुशलता के मानकों पर आंका जाना अपेक्षित था। डिजिटल India तथा ई गवर्नेंस को हर स्तर पर बड़े पैमाने पर लागू किया जा रहा है। बैंकिंग, कराधान, विदेश व्यापार, यातायात आदि अनेक क्षेत्रों में ई प्रोग्रेस प्रारंभ हो गया है। अनेक सरकारी सेवाओं और आंकड़ों को डिजिटाइज कर दिया गया है। इससे सरकारी तंत्र और जनता के बीच इंटरफेस कम हुआ है और डिस्क्रिप्शन का क्षेत्र कम कर नियम आधारित सुशासन लागू किया जा रहा है। अंतिम उद्देश्य यही होना चाहिए, कोई अपना सेवाओं के लिए किसी के पास जाने का कोई ज़रूरत नहीं होना चाहिए, सब कुछ ऑनलाइन में होना चाहिए, कोई लाइन में खड़े होने का अवसर ना मिले, यही उद्देश्य है। और सूचना अधिकार के माध्यम से प्रशासन में पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित की गई की जा रहा है। पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी, जवाबदेही, अकाउंटेबिलिटी, लोकतंत्र में दोनों बहुत जरूरी है। इसी दिशा में देश आगे बढ़ रहे। लोकतांत्रिक सरकार से अपेक्षित है कि वह अंत्योदय का आदर्श पर कार्य करे। आम आदमी को रोजमर्रा के संघर्षों से लोकतांत्रिक सरकार का सरोकार होना ही चाहिए। अपने परिवेश में स्वच्छता कौन नहीं चाहते। खुद में सोच से मुक्त महिलाओं का और बालिकाओं का सुरक्षा कारणों से सरकार का स्वच्छ भारत अभियान को व्यापक जनसमर्थन मिल रहा है। और प्रधानमंत्री चाह रहे थे एक स्वच्छ भारत एक जन आंदोलन का रूप लेना। मैं इससे खुश हूँ। मैं कुछ साल शहरी विकास मंत्री के रूप में स्वच्छ भारत का कार्यक्रम का देश में इसका समीक्षा करते रहा। धीरे धीरे जो प्रधानमंत्री का आकांक्षा के अनुसार ये स्वच्छ भारत एक जन आंदोलन का रूप ले रहे, सभी लोग इसमें भागीदार हो रहे हैं। मैं चाहता हूँ आने वाले दिनों में हर एक व्यक्ति तन से, मन से, धन से इस स्वच्छ भारत कार्यक्रम को और बढ़ावा देने के लिए इसको अपना जीवन दैनंदिन कार्यक्रमों में एक अंग के रूप में इसको स्वीकार करके उसका अमल करने के लिए हम सब लोग मिलकर प्रयास करना चाहिए। सरकार के स्वच्छ भारत अभियान को व्यापक जन समर्थन मिला रहा है। तेरह सौ शहर ओडीएफ घोषित कर दिए गए हैं। शहरों का चार लाख से अधिक निजी शौचालय बन गए हैं। मुझे हर्ष है कि गांवों में यह अभियान शहरों से भी अधिक सफलता हुई है। लगभग पाँच पॉइंट पाँच करोड़ निजी शौचालयों का निर्माण ग्रामीण इलाका में किया गया है। लगभग 2.75 लाख गांवों को ओडीएफ घोषित किया गया है। नमामि गंगा के तहत भी चार सौ चार हज़ार चार सौ गांवों का ओडीएफ घोषित किया गया है, जिसमें नदियों का निर्माण करने में सहायता मिलेगी। और भी हम लोग बहुत आगे जाना है।
कारण क्या है, देश बहुत बड़ा है, 130 करोड़ आबादी है, अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग राज्य है। केंद्र सरकार, प्रदेश सरकार और स्थानीय इकाई, central government, state government and urban and panchayat local bodies, they should all join together. और उसके साथ ही साथ लोग भी अपना योगदान देना चाहिए। स्वच्छ भारत कोई राजनीतिक कार्यक्रम नहीं है, कोई सरकारी कार्यक्रम नहीं है, हम सबका, हमारा, हमारा सबका हित में है। इसलिए मैं चाहता हूँ, मैं देशवासियों से अपील भी करना चाहता हूँ, जो महानुभावों को आज हम श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं, डॉक्टर राजेंद्र बाबू नहीं तो अन्य महानुभावों का नाम जो ले रहे हैं हम लोग, उसका सही श्रद्धांजलि नमन वही होगा जो रास्ता उन लोगों ने, उन महानुभावों ने दिखाया, जो अपेक्षा उन्होंने व्यक्त किया आज़ादी के बाद देश के बारे में, उसको पूरा करने के लिए, सफलता बनाने के लिए हम सब लोग इसमें पूरा शामिल होना चाहिए। मित्रों, लिंगानुपात महिलाओं के विकास और सशक्तिकरण की दिशा में एक अड़चन है। आज कन्या भ्रूण हत्या का कानून अपराध है, परंतु इस पर पूरा तरह अंकुश लगाने में हम सफल नहीं हो पाए। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे सकारात्मक अभियान से आज समाज का दृष्टिकोण महिलाओं के प्रति बदला है, मगर इसमें और भी परिवर्तन आना चाहिए। समाज और सरकार के संयुक्त प्रयासों से आज महिलाओं के प्रति एक अनुकूल वातावरण बन रहा है। हरियाणा जैसे पारंपरिक समाज में महिलाओं का लिंगानुपात कई वर्षों में पहली बार 900 के ऊपर हो गया है। भारत युवा देश है। यहाँ 65% प्रतिशत आबादी युवाओं का है। इनमें अदम्य शक्ति और विश्वास है। उपरोक्त के लक्ष्य के प्राप्त करने के लिए युवाओं में भारत भूमि, भारतीय संस्कृति, समाज तथा भारतीय जीवन मूल्यों के प्रति आस्था पैदा करना आवश्यक है। भारत को विकास के मार्ग पर प्रसक्त करने के लिए युवाओं का भूमिका महत्वपूर्ण है। इस संदर्भ में मैं एक विषय का जिक्र करना चाहता हूँ, जो ये आज़ादी के बाद जो सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण करने के लिए काम जो हाथ में लिया, उसमें राजनेताओं के बीच में मतभेद था। नेहरू जी का सोच अलग था, डॉक्टर बाबू राजेंद्र प्रसाद का सोच अलग था, और ये हमारा के एम मुंशी जी का सोच अलग था, गांधी जी का सोच भी, और सरदार पटेल जी का। उस अवसर पर राजेंद्र बाबू ने सांस्कृतिक धरोहर को परिरक्षित करना चाहते थे, इसलिए सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण का कार्य समाप्त कर शिवलिंग की स्थापना करने क्रम में उन्होंने स्वयं उपस्थित हुए हैं। और मैं इस संदर्भ में एक विषय कोट करना चाहता हूँ।
Both Dr. Rajendra Prasad and Sardar Vallabhbhai Patel felt reconstruction, reconstruction ought to be done quickly because it was a matter of Rashtriya Swabhiman. With uh, K.M. Munshi, who also wanted to see Somanath reconstructed swiftly, in that sense, Sardar Patel, Rajendra Babu and Munshiji thought alike because the dilapidated condition of the Somanath Mandir troubled them no end. President Dr. Rajendra Prasad participated in the ceremony to reinstall the Somanath Lingam on May 11, 1951. In the inaugural ceremony, I quote, Rajendra Prasad said that although monuments can be destroyed, the bond that people have with their culture and faith can never be destroyed. This is the famous statement he has made. That's the greatness they, they used to attach to the culture, to the heritage, to the parampara, to the values of our Indian tradition. The younger generation should take really the spirit of such actions even those days. जैसा मैंने कहा, ये विकास हमारे लिए सबसे सर्वोपरि है। साथ ही साथ वैल्यू सिस्टम्स, सामाजिक समरसता और महिलाओं का प्रति श्रद्धा, आदर, प्रेम, वात्सल्य और समाज में किसी वर्ग को, किसी जाति को कम के रूप में देखना, किसी जाति बड़ा है, ये सोचना बहुत गलत है। देश में अलग अलग भाषा है, भाषा के नाम पे, नदी के नाम पे, पानी के नाम पे, ज़मीन के नाम पे, सीमा के नाम पे आपस में झगड़ना ये देश के हित में नहीं है। इतना साल के बाद भी कुछ इलाके में कुछ लोग इसको एक जोर दे के आपस में झगड़ा करने के लिए समाज में एक संघर्षपूरित वातावरण लाने के लिए प्रयास कर रहे हैं। ये देश के हित में नहीं है। अलग भाषा, अलग वेश, फिर भी अपना एक देश। विविधता में एकता भारत का विशेषता। Irrespective of caste, creed, sex, religion and region, India is one. We are all Indians. That feeling has to be there and we must treat every individual, every human being as equal. This feeling should be there. That was the expectation. इसलिए हमारा संविधान निर्माताओं ने बाद में जो आज़ादी का लड़ाई में बाद में जो महानुभावों का जो अपना आत्मकथा या उनका उद्बोधन पढ़ते हुए हमको समझ में आते हैं, उन सब ने इच्छा व्यक्त किया ये स्वराज्य को स्वराज्य के रूप में बदलना चाहिए, स्वराज्य को स्वराज्य के रूप में बदलना चाहिए। यही उद्देश्य था। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए हम सब लोग उसमें योगदान देना चाहिए। इसलिए मित्रों, मैं ये डेमोग्राफिक डिविडेंड जो कह रहे हैं हम लोग, उसको विकास में इनके भागीदारी सुनिश्चित करके कर इस युवकों का खुशहाल बनाने पर जोर देना है और उनको दिशा में स्किल डेवलपमेंट एक रोड मैप तैयार किया गया है। इसके अतिरिक्त स्वरोजगार बढ़ाने के लिए मुद्रा योजना के द्वारा महिला उद्यमी एवं एस सी एस टी उद्यमी को लाभ पहुंचाया है। ये स्टार्टअप, स्टैंडअप, ये सब आजकल देश का युवकों युवकों को स्वरोजगार के प्रति प्रेरित करने के लिए, उनमें उद्यमिता को बढ़ाने के लिए स्टार्टअप India जैसी योजना लागू की गई। आइडिया को इनोवेशन तक तथा इनोवेशन को एंटरप्राइजेस तक विकसित करने में यह योजना कारगर साबित होगी। कस्बों और गांवों के उद्यमियों को आसान शर्तों पर बैंक का ऋण उपलब्ध कराना के लिए भी जनधन योजना का तहत उसका बैंकिंग व्यवस्था में शामिल किया जा रहा है। इसके अंतर्गत अब तक लगभग 30 करोड़ से अधिक नए खाते खोले गए, जिनमें लगभग 68,000 करोड़ रुपए का धनराशि जमा किए गए हैं। जनसंख्या का एक बड़ा वर्ग बैंकिंग व्यवस्था में शामिल हुए हैं। यह प्रसन्नता की बात है कि इस वर्ष विश्व बैंक की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सूची में हमारा हंड्रेडवें स्थान पर पहुंच गए हैं। हमारा उद्देश्य विश्व की पहली पचास अर्थव्यवस्थाओं में पहुंचना है। व्यवसाय और स्वरोजगार से नहीं, बेरोजगार की समस्या का भी निदान होगा। और ये व्यवसाय और स्वरोजगार से ही बेरोजगार का समस्या का निदान होगा। भारत देश की कर पद्धति का एक महत्वपूर्ण दूरदर्शी रूपांतर हो रहा है। जीएसटी के माध्यम से एक जुलाई उन्नीस सौ दो सौ सत्रह से देश में लागू हुई जीएसटी से एक देश एक बाजार का स्वप्न साकार हुआ। पहली बार राज्यों को साथ एक नई व्यवस्था द्वारा जीएसटी स्टैंडिंग को स्थापित की गई है। जीएसटी को दरों पर निर्णय लेगी। यह व्यवस्था कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का एक अप्रतिम उदाहरण है। नई व्यवस्था लागू करने में कठिनाई आना स्वाभाविक है। जो कठिनाई आ रहे, सब लोग मिलकर उसका समस्या को समाधान करना आवश्यक है। समाधान का प्रयास हो रहे। मैं आशा करता हूँ आने वाले दिनों में और भी जो भी कठिनाई लोगों के सामने आ रहे, उसको समस्याओं का समाधान करने के लिए केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार सब लोग प्रयास करें। कुछ मतभेद होता है, कुछ आलोचना होता है, ये तो लोकतंत्र में आलोचना करना एक स्वाभाविक रूप है, मगर अंत में सब लोग देश के हित में सोचकर ये परिवर्तन आना चाहिए। प्रधानमंत्री ने कहा, उन्होंने कहा रिफॉर्म, परफॉर्म एंड ट्रांसफॉर्म, ये तीन लाइन का मंत्र जो उन्होंने दिया, व्यवस्था में रिफॉर्म करना और साथ ही साथ परफॉर्म करना और साथ ही साथ देश को ट्रांसफॉर्म करना, एक शक्तिशाली भारत बनाना जहां भूख नहीं, भय नहीं, भ्रष्टाचार नहीं, ये हमारा लक्ष्य है। इसी लक्ष्य को ध्यान में रखकर हम लोग पूरा प्रयास करना चाहिए। मित्रों, कर अधिकारियों तथा करदाताओं दोनों के लिए, लेकिन यह देशवासियों के हित में है। ये घटनाओं को दूर करना ये इन अधिकारियों का काम है। आर्थिक व्यवस्था को परिपुष्ट करने के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकती है। आज़ादी के समय हमारा अर्थव्यवस्था कृषि आधारित थी। आज भी अधिकांश जनसंख्या गांवों में वास करती है, लेकिन गत दशकों में शहरीकरण तेजी से बढ़ रही है। आज शहरों का इंजन ऑफ ग्रोथ के रूप में विकसित की जा रहा है। देश की टू थर्ड जीडीपी और नब्बे परसेंट राजस्व शहरों से आता है, लेकिन शहरीकरण के साथ शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को सशक्त करने का आवश्यकता है। स्मार्ट सिटी, अमृत, हृदय जैसा योजनाएं इसी दिशा में हाउसिंग फॉर ऑल ये प्रयास है। सबसे महत्वपूर्ण प्रयास ग्रामीण क्षेत्रों को कनेक्टिविटी प्रदान कर अर्थव्यवस्था का मूलधारा से जोड़ने के लिए किए गए हैं। आज हमें अठारह गांवों का विद्युतीकरण कर रहे हैं। देश की 685 मंडियों को ई नाम के माध्यम से डिजिटल जोड़ा जा रहा है। ये बहुत महत्वपूर्ण काम है। ई नाम नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट को जोड़ना, जिससे किसानों को अपने उत्पादकों के लिए व्यापक बाजार उपलब्ध होगा। लगभग 1.67 लाख रिहायशी इलाकों को ग्रामीण सड़क योजना के तहत जोड़ने का लक्ष्य है और 2.5 लाख ग्रामीण इलाके में ये डिजिटल व्यवस्था फाइबर ऑप्टिक के द्वारा जोड़ने के लिए पूरा प्रयास हो रहा है। आज देश में 55 लाख किलोमीटर सड़कों का जाल है, जिसमें 1.14 लाख किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग और 1.61 लाख किलोमीटर राज्य राष्ट्रीय राज्य राजमार्ग तथा लगभग चार लाख किलोमीटर ग्रामीण ग्रामीण सड़कें है और 76,000 गांवों को ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी से जोड़ा गया है और दो लाख पचास हज़ार तक सरकार ने अपना लक्ष्य रखा है। जनधन योजना के तहत खोले गए खातों से बड़े पैमाने पर गांवों का फाइनेंशियल इंक्लूजन हुआ है। गांव जितने अर्थव्यवस्था में से जुड़ेगी उतना अर्थव्यवस्था में विस्तार होगा और स्थायित्व आएगा। आज देश में विद्युत आपूर्ति का कमी नहीं है। मार्च 2017 तक 18 तक हर गांव, हर शहरों को हर घर तक सस्ते दर पर बिजली पहुंचाने का लक्ष्य है। मनरेगा तथा खाद्य सुरक्षा कानून के तहत कमजोर तबकों के लिए रोजगार तथा पोषण को सुनिश्चित की जा रहा है। निस्संदेह हम अंत्योदय का आदर्श पर नई भारत बनाने की दिशा में अग्रसर है। अंत्योदय, जो अंतिम पंक्ति में बैठे उन लोगों का उत्थान करना, जो जिन लोग वंचित लोग हैं, जिसको अभी तक जो पहुंचना चाहिए विकास नहीं पहुंचा, उनके लिए पहली प्राथमिकता देना चाहिए। Uplifting the poorest of the poor, Taking care of the suppressed, oppressed, depressed people, that should be the priority. This is what Mahatma Gandhi ने कहा, ये डॉक्टर अंबेडकर जी ने कहा और श्रीमान दीनदयाल उपाध्याय जी ने कहा। सबका लक्ष्य वही था, अंतिम पंक्ति में बैठे गरीबों का उत्थान, ये हमारा पहली प्राथमिकता होना चाहिए। इसी दिशा में हम आजकल आगे बढ़ रहे हैं और तेजी से आगे बढ़ना चाहिए। हमारे लिए गर्व का विषय है कि भारत आज विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। आज विश्व में भारत को एक आदर्श प्रजातंत्र के रूप में देखा जा रहा है, जिन जिसने सवा सवा सौ करोड़ लोगों को जो विभिन्न जातियों, धर्मों, समुदायों, भाषाओं से ताल्लुक़ रखते हैं, एक संवैधानिक एक एवं लोकतांत्रिक व्यवस्था में पिरोकर कर रखा है। संविधान में सेवेंटी थर्ड वे सेवेंटी फोर्थ संशोधन के माध्यम से पंचायत राज स्थापना की गई। महिलाओं को तैंतीस परसेंट आरक्षण देकर पंचायत राज संस्थाओं का महिला की राजनीतिक सशक्तिकरण का माध्यम बनाया गया। इसी अनुभव को संसद और विधानसभाओं में भी लागू करने पर विचार करना चाहिए और जल्द से जल्द इस विषय में आगे बढ़ना चाहिए। श्रोताओं, विकास के प्रवाह सतत है, इसमें चुनौतियां ही अवसर प्रदान करती है। हमारे समक्ष भी बहुत चुनौतियां हैं, जैसी काला धन और भ्रष्टाचार। मुक्त मुक्त बाजार व्यवस्था के लिए अभिष्ट और वैधानिक नियंत्रण के अभाव में भ्रष्टाचार बढ़ा है। पुराना कानून के स्थान पर नया विधान लाना है तथा उनकी सतत निरीक्षण जरूरी है। काला धन हमारी अर्थव्यवस्था को खोखला कर रहा है। विमुद्रीकरण के बाद से इनकम टैक्स रिटर्निंग फाइल में 25% की वृद्धि तथा एडवांस टैक्स कलेक्शन में 41% की वृद्धि काले धन के विरुद्ध विमुद्रीकरण की सफलता का हमको दिशा बता रहे, ये इंगित करती है। देशवासियों से मेरा आग्रह है कि वे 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 लेस कैश इकोनॉमी की तरफ अग्रसर हो तथा डिजिटल मोड से कारोबार करें। कृषि और किसानों का समस्या यद्यपि हम खाद्यान्न में आत्मनिर्भर हो गया है, फिर भी आज कृषि सबसे जोखिम भरा व्यवसाय है। किसान आज भी मौसम और सरकार पर निर्भर है। आवश्यक है कि कृषि में निवेश बढ़े, किसानों के मौसम पर निर्भरता कम हो, सिंचाई के साधन विकसित हो, किसान को फसल के लिए बाजार और बाजार और मूल्य मिले। भूमिहीन और छोटी किसानों में अधिकांश को साहूकारों और अनधिकृत प्रोत्साहन से सूत्रों से ही ऋण लेना पड़े। इस स्थिति को बदलना ही होगा। साथ ही ग्रामीण क्षेत्र में व्यवसाय और कृषि का विविधीकरण करके खेती पर निर्भरता को कम करना होगा। खाद्य प्रसंस्करण पर भी अधिक ध्यान देना होगा। आतंकवाद, नक्सलवाद, अतिवाद जैसी विभजनकारी प्रवृत्तियां देश का गत चालीस वर्ष में सीमा पर आतंकवाद, देश में पनप रही नक्सलवाद, क्षेत्रीयवाद जैसी विभाजनकारी प्रवृत्तियों से जूझ रहा है। हमारे सुरक्षा बलों ने अदम्य साहस और कर्तव्य निष्ठा से इन प्रवृत्तियों पर समय रहते और समय रहते काबू पाया है। फिर भी सीमा पर आतंकवाद को समाप्त करने के लिए वैश्विक सहमति और कार्य योजना की आवश्यकता है। देश में राजनीतिक हिंसा का विष फैल रहा है और इसे तात्कालिक रोकना, रोका जाना चाहिए। पूरा दुनिया जागृत होकर आतंकवाद के खिलाफ सब लोग मिलकर स्वर उठाना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। मैं चाहता हूँ यूनाइटेड नेशंस भी इस विषय को गंभीरता से लेके सिक्योरिटी काउंसिल भी ठोस कदम उठाए। कारण क्या है, पहले केवल कुछ देशों में आतंकवाद होते थे और भारत को इसके बहुत भारी पड़ा। साथ ही साथ हम लोग आजकल देख रहे हैं पूरा दुनिया में, यूरोप में, अमेरिका में, बाकी देशों में, सब इलाके में आतंकवाद फैल रहे और कुछ लोग मज़हब को आतंकवाद से जुड़ रहे हैं। आतंकवादी को कोई मज़हब नहीं है, आतंकवादी कोई एक मज़हब के कारण से होता नहीं और उसको मज़हब के साथ जोड़ना माने जो गलत रास्ते में वो जा रहे उसको बल छुपाने के लिए वो लोग प्रयास कर रहे। हम इस गलती भ्रम में नहीं होना चाहिए। Terrorist is a terrorist, he has no religion, he has no caste, is an enemy of humanity. ये मानवाली का दुश्मन है ये लोग। इसलिए इसको जितना जल्दी हम समाप्त करें तो उतना दुनिया का, दुनिया का विकास होगा। If there is tension, you cannot have attention towards development. ये सिंपल पॉइंट है। तो और इसके लिए हिंसा के कारण से कोई बदलाव आएगा नहीं, ये हम समझना चाहिए। भारत में सबसे बड़ा लोकतंत्र है हमारा India. Is a strong nation, stable nation, and we have proved that democracy can be successfully implemented and changes can be brought in a peaceful manner, in a transparent manner through democracy. People who say that bullet is powerful than ballot, they are wrong. Ballot is more powerful than bullet. समझना चाहिए, बुलेट से कोई परिवर्तन होगा नहीं, परिवर्तन आए तो सुबह आए तो दोपहर में चले जाएगा। We should understand this. And bullet kills the people and they will get killed also by the same. The best way in Loktantra is vote. So that's the way people should really discourage such forces. Governments should take a coordinated effort, central and state governments, to take strongest possible action on those forces which are taking up arms. The arms and violence has no place in democracy. Friends, the Bharat को तीव्र विकास दर को बनाना रखना के लिए हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में निवेश करना होगा।
आधारभूत ढांचे का विकास यद्यपि विश्व बैंक की 2016 की लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस में भारत को 36 स्थान पर पहुंच गए, मगर ये पर्याप्त नहीं है। इसलिए ये इंफ्रास्ट्रक्चर में भारी पूंजी निवेश और तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता होगी। सामाजिक क्षेत्र में निवेश, शिक्षा, स्वास्थ्य सहित सामाजिक क्षेत्र में हमारा निवेश कुल जीडीपी के केवल 7.4% है, जिसमें शिक्षा पर जीडीपी का केवल 3.2% है और स्वास्थ्य पर मात्र 1.5 टू 2% है किया जाता है। ये स्थिति सुधरनी चाहिए, सुधरना चाहिए जल्द से जल्द। मुझे विश्वास है कि चुनी हुई लोकतांत्रिक सरकारों ने इन चुनौतियों के प्रति सजग रहे और इन चुनौतियों को विकास के अवसर में बदले। इन चुनौतियों का सामना सब भारतवासियों को संगठित रूप से करना चाहिए। जटिल समस्याओं का समाधान ढूंढना चाहिए। श्रोताओं, 26 नवंबर को 1949 को संविधान सभा ने संविधान का अनुमोदन किया। इस अवसर पर अपने अध्यक्षीय उद्बोधन में Dr. Rajendra Prasad ने पूरे संविधान के पीछे दर्शन और संवैधानिक आस्थाओं का सटीक विश्लेषण किया, जो भावी निर-, जाति निर्माताओं को और न्याय, न्यायवादों के लिए मार्गदर्शक है। उन्होंने, उन्होंने कहा, after all a constitution like a mission is lifeless thing. It acquires life because of the men who control it and operate it, and India needs today nothing more than a set of honest men who will have the interest of the country before them. देश पहला, बाद में पार्टी, अंत में अपना। ये हमारा लक्ष्य होना चाहिए, ये हमारा प्रायोरिटी होना चाहिए। Nation first, party next, self last. कुछ लोग इसको उल्टा रूप में देखते हैं। 2022 में स्वाधीनता के 75 वर्ष पूर्ण हो गए। विकास के यात्रा तो सतत और शाश्वत है। आवश्यक है कि हमारे प्रयास ईमानदारों का कारगर हो तथा जनकल्याण हो। लोकतांत्रिक व्यवस्था के नेतृत्व की इन लक्ष्यों के प्रति प्रतिबद्धता बहुत आवश्यक है। हम सब एक रूपांतरित भारत देखना चाहते हैं। We want to see a transformed India. स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत, साक्षर भारत, सक्षम भारत, सशक्त भारत, समरस भारत हमारा सपना है। सब भारतवासी यही काम करना कर रहे हैं। यदि मन में सुदृढ़ संकल्प, हृदय में सुदृढ़ भावना और कार्य में दक्षता हो, ये स्वप्न साकार होगा। ये स्वप्न को साकार करने के लिए हमारा सबका सहकार चाहिए। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म का भी आवश्यकता है। राज्यों के बीच विकास के ओर अग्रसर होने का आकांक्षा प्रबल होनी चाहिए। राज्यों के बीच में विकास गति को बढ़ाने के लिए स्पर्धा हो तो देश की उन्नति भी गतिशीलता के साथ हो सकेगी। दुनिया में, दुनिया के विचार केंद्र में आज अर्ध विज्ञान तथा राजनीति है, लेकिन मानवता की रक्षा सिर्फ इन तीन विचार बिंदुओं तक सीमित नहीं हो सकती। इनके अलावा भी बहुत कुछ है जो जीवन को स्थायित्व देता है, इसके लिए भारतीय दर्शन, भारतीय संस्कृति, समाज तथा जीवन मूल्यों के प्रति समझ पैदा करना बहुत जरूरी है। इक्कीसवीं सदी भारत की सदी होगी। यह लक्ष्य भारतीय दर्शन, भारतीय संस्कृति, भारतीय मूल्यों भारत तथा समाज के स्थिर स्वरूप के बुनियादी पर ही प्राप्त हो सकता है। थर्ड दिसंबर को राजेंद्र बाबू की 133 की जन्म जयंती के अवसर पर मैं आशा करता हूं कि भारतीय संसद और सरकार उनकी अपेक्षाओं को अनुरूप देश का रूपांतरण करने का पुण्य कार्य में आगामी वर्षों में अत्यधिक श्रद्धा और निष्ठा से जुट जाएगा। मैं इस व्याख्यान को Dr. Rajendra Prasad की पुण्य स्मृति को समर्पित करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।